Sight will return, and the first nation to harness its powers will dominate the world.
Hey guys welcome back to MovieLoop. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Amazon Prime Video के ऊपर अवेलेबल कुछ बहुत ही शानदार hollywoodmovies के बारे में, जिनका कॉन्सेप्ट काफी ज्यादा शानदार है और साथ में ये सारी मूवीज आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। तो ज्यादा टाइम को ना वेस्ट करते हुए सीधा स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। नेक्स्ट मूवी है क्रॉल। ये 2019 में एक हॉरर एक्शन मूवी है। अगर हम इस मूवी की कहानी की बात करें तो मूवी में हेली नाम की एक लड़की की कहानी दिखाई गई है जो कि अपने फादर के साथ में अपने फ्लोरिडा के घर में एक तूफान के दौरान में फंस जाती है, जहाँ पे उसके चारों तरफ बहुत ही ज्यादा पानी भरा होता है, इसलिए वहां से निकल नहीं पाती है और उसकी प्रॉब्लम उस टाइम और ज्यादा बढ़ जाती है जब उसका सामना एक बहुत ही बड़े क्रोकोडाइल से होता है। अब इसके बाद वो वहां पर बचने के लिए क्या कुछ करती है आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आईएमडीबी पर 6.1 की और मूवी आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट मूवी है इन्फ्लुएंसर। ये 2022 में एक हॉरर मिस्ट्री मूवी है। इस मूवी में कहानी दिखाई गई है मेडिसन नाम की एक लड़की की जो कि एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर होती है और ब्लॉगिंग का काम करती है। वो डेली अपने व्लॉग्स बनाती है और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर डालती है और अपनी छुट्टियों को मनाने के लिए और अपने व्लॉगिंग को करने के लिए वो अकेली थाईलैंड आती है और वहां पर अकेलापन फील करती है, जिसके बाद उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम सी डब्ल्यू होता है। अब जो सी डब्ल्यू नाम की लड़की होती है वो मेडिसन को एक आइलैंड पर छोड़कर आ जाती है। अब इसके बाद फिर वहां पर मेडिसन के साथ क्या कुछ होता है और कहानी में आगे क्या होता है ये आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी का run time one hour thirty two minutes का है और इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आईएमडीबी पर 6.2 की। नेक्स्ट मूवी है नफेरियस। ये 2023 में एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर सस्पेंस मूवी है। अगर हम इस मूवी की कहानी की बात करें तो मूवी में एक साइकाइट्रिस्ट की कहानी दिखाई गई है जिसका नाम जेम्स होता है और साथ में वो एक एथिस्ट भी होता है, जिसका मतलब होता है वो किसी भी तरह के रिलीजन्स के ऊपर विश्वास नहीं करता है। लेकिन जब जेम्स जेल में कैद एक कैदी से मिलने जाता है जो कि एक सीरियल किलर होता है जिसे फांसी की सजा हुई होती है, वो किलर जेम्स को बताता है कि वो खुद एक डीमन है, जिसके बाद फिर कहानी में आगे क्या कुछ होता है ये आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी का run time one hour thirty eight minutes का है और इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आईएमडीबी पर 6.4 की। जियोस्ट्रॉम। ये 2017 में आई एक एक्शन साइंस फिक्शन मूवी है। अगर हम इस मूवी की कहानी की बात करें तो मूवी में दिखाया गया है कि साइंटिस्ट ने एक ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है जिसकी मदद से वो पूरे अर्थ पर आने वाले किसी भी तरह के डिजास्टर को कंट्रोल कर सकते हैं और इसी के साथ अर्थ पर मौजूद हर जगह के मौसम को मैनिपुलेट भी कर सकते हैं। अब इसके लिए उन्होंने स्पेस में एक सैटेलाइट लगाई होती है जिससे इस पूरे काम को किया जाता है, लेकिन फिर एक दिन कोई इस सैटेलाइट को हैक कर लेता है, जिसके बाद सैटेलाइट में आ जाती है खराबी और जिसकी वजह से पूरी दुनिया बर्बादी की ओर बढ़ने लग जाती है। अब इसके बाद फिर कहानी में आगे क्या कुछ होता है ये आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आईएमडीबी पर 5.3 की और मूवी आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। It follows. ये 2014 में आई एक हॉरर मिस्ट्री मूवी है। हमारे साथ ऐसा बहुत ही कम होता है जब हम एक हॉरर मूवी देखें और उस मूवी में किसी भी तरह के डरावने और भयानक सीन ना होने के बावजूद भी वो मूवी हमें अच्छे खासे लेवल पर डरा जाए। ये कुछ इसी तरह की मूवी है। अगर हम इस मूवी की कहानी की बात करें तो मूवी में जे हाइट नाम की एक लड़की की कहानी दिखाई गई है जो कि एक यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट होती है। एक दिन वो एक लड़के से मिलती है जिसके बाद उसके साथ घूमने चली जाती है। अब इसके बाद वो लड़की वहां पर बेहोश हो जाती है और जब उसकी आंखें खुलती है तो उस लड़के ने जे को एक कुर्सी से बांधा होता है और उसके बाद वो लड़का जे से कहता है कि कोई तुम्हारे पास आएगा जो कि बहुत ही अजीबोगरीब दिखेगा और वो सिर्फ तुम्हें ही दिखाई देगा और जब भी वो तुम्हें दिखाई देगा वो तुम्हें छूने की कोशिश करेगा और तुम्हें उसे अपने आप को छूने नहीं देना है, क्योंकि जब भी वो तुम्हें छू लेगा वो तुम्हें मार देगा। अब इसके बाद फिर कहानी में आगे क्या कुछ होता है ये आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी का run time one hour forty minutes का है और इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आईएमडीबी पर 6.8 की।
नेक्स्ट मूवी है द कॉलर. ये 2011 में आई एक हॉरर मिस्ट्री मूवी है। अगर हम इस मूवी की कहानी की बात करें तो इस मूवी में कहानी दिखाई गई एक लड़की की, जो अपने डिवोर्स के बाद अपने नए घर में शिफ्ट होती है। अब उस घर में शिफ्ट होने के बाद उस लड़की की लाइफ उस टाइम पूरी तरह से बदल जाती है, जब वहाँ पर उसे एक मिस्टीरियस कॉल आती है। और जब वो उस कॉल को रिसीव करती है तो सामने से उसे एक लड़की जवाब देती है जो कि कुछ ऐसी बातें बताती है, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होती है। और साथ में वो उसके घर के बारे में कुछ ऐसी चीज़ें बताती है जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती है, जिसके बाद फिर कहानी में आगे क्या कुछ होता है ये आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी का run time one hour thirty two minutes का है और इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आई पर सिक्स पॉइंट ज़ीरो की। अगली मूवी है फॉलो मी। ये 2020 में आई एक हॉरर मिस्ट्री मूवी है। इस मूवी में एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर की कहानी दिखाई गई है जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है और उसके लगभग 12 मिलियन फॉलोअर्स है। और इतनी बड़ी ऑडियंस होने की वजह से वो अपनी ऑडियंस को खुश करने के लिए अजीबोगरीब चीज़ें हमेशा करता रहता है, जैसे किसी ताबूत में बंद हो जाना या ऐसी कुछ अजीबोगरीब चीज़ें। अब इसी दौरान वो इन्फ्लुएंसर अपने एक दोस्त और अपनी गर्लफ्रेंड के साथ में रसिया जाता है और वहाँ पर वो एक चैलेंज में पार्टिसिपेट करता है जिसमें उसे कुछ पजल्स को सोल्व करते हुए एक रूम को स्केप करना है। अब उसका चैलेंज किस तरह से उसके लिए एक नाइटमेयर में बदल जाता है ये आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी का run time one hour twenty eight minutes का इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आई पर 5.8 की। अगली मूवी है सर्टिन। ये 2022 में आई एक मिस्ट्री थ्रिलर मूवी है। अगर हम इस मूवी की कहानी की बात करें तो इस मूवी में एक लड़की की कहानी दिखाई गई है जो कि एक सिंगल मदर होती है और वो अपने बच्चों के साथ में अपने घर में रहती है। एक दिन उसका एक्स हस्बैंड अपने एक दोस्त के साथ उसके घर में आता है ताकि वो उसको परेशान कर सके और उससे कुछ पैसे ले सके। लेकिन इसी दौरान उनके बीच एक बड़ी बहस हो जाती है, जिसके बाद उस लड़की का एक्स हस्बैंड उसे एक कमरे में बंद कर देता है जिसे अंदर से नहीं खोला जा सकता है। अब उसका एक्स हस्बैंड उसे कमरे में बंद करने के बाद वापस चला जाता है, जिसकी वजह से वो लड़की कमरे में बंद होती है, लेकिन उसके बच्चे अभी भी कमरे से बाहर होते हैं। अब इसके बाद ये सिचुएशन किस तरह से बहुत ही ज़्यादा खराब होती चली जाती है और कहानी में क्या कुछ होता है ये आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी का run time one hour twenty nine minutes का है और इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आई पर सिक्स पॉइंट ज़ीरो की। नेक्स्ट मूवी है कॉन्सिक्रेशन। ये 2023 में एक हॉरर मिस्ट्री मूवी है। इस मूवी में डॉक्टर ग्रेस नाम की एक लड़की की कहानी दिखाई गई है जो अपने भाई की मिस्टीरियस डेथ के बाद में स्कॉटलैंड के एक चर्च में आती है ताकि वो अपने भाई की मौत की असली वजह को जान सके। तो आखिर ग्रेस के भाई को किसने और क्यों मारा है और ग्रेस के पास से इसका क्या कनेक्शन है ये आप इस मूवी में देख सकते हो। इस मूवी का run time one hour thirty one minutes का है और इस मूवी को रेटिंग्स मिली हुई है आई पर फाइव पॉइंट फोर की। तो दोस्तों ये थी Amazon Prime Video के ऊपर अवेलेबल हॉलीवुड की कुछ बहुत ही शानदार मूवी जिन्हें आप हिंदी में देख सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर देना और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।